BSP ने लोकसभा चुनाव के लिए अपने 16 प्रत्याशियों की लिस्ट जारी की है। ये बसपा की पहली लिस्ट है। BSP ने रामपुर सीट से मुस्लिम उम्मीदवार को टिकट दिया है। पार्टी ने सहारनपुर लोकसभा सीट से माजिद अली को मैदान में उतारा है, जो कांग्रेस के इमरान मसूद को टक्कर देंगे। वहीं दूसरे प्रत्याशियों की बात करें तो कैराना से श्रीपाल सिंह, मुजफ्फरनगर से दारा सिंह प्रजापति, बिजनौर से विजेंद्र सिंह, जबकि नगीना सुरक्षित सीट से सुरेंद्र पाल सिंह को टिकट दिया गया है। सहारनपुर से माजिद अली, मुरादाबाद से मोहम्मद इरफान सैफी, रामपुर से जीशान खान, संभल से शौलत अली को प्रत्याशी बनाया गया है। अमरोहा से मुजाहिद हुसैन, मेरठ से देवव्रत त्यागी, बागपत से प्रवीण बंसल को टिकट दिया गया है। गौतम बुद्ध नगर से राजेंद्र सिंह सोलंकी, बुलंदशहर से गिरीश चंद्र जाटव, आंवला से आबिद अली, पीलीभीत से अनीस अहमद खान, जबकि शाहजहांपुर से डॉक्टर दोदराम वर्मा को प्रत्याशी घोषित किया गया है। 16 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट में BSP से 7 मुस्लिम उम्मीदवारों पर दांव लगाया है। इस बार BSP राज्य में अकेले चुनाव लड़ रही है। BSP का राज्य में इंडिया गठबंधन और एनडीए गठबंधन से मुकाबला है। सूत्रों की माने तो अपना दल कमेरावादी के साथ पार्टी के गठबंधन की चर्चा चल रही है। हालांकि अभी तक इस संबंध में कोई आधिकारिक बयान दोनों ओर से किसी का नहीं आया है।